नमस्कार विद्यार्थियों, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करना चाहूँगा हमारे YouTube channel education news only के माध्यम से। दोस्तों, आज 24 फरवरी के दिन हम बात करेंगे टाटा स्टील जेट एग्ज़ाम 2024 के बारे में। दोस्तों, इसकी कट ऑफ का जो विश्लेषण है वो इस वीडियो के माध्यम से किया जाएगा। यानी दोस्तों, आपकी जो एग्ज़ाम है वो 18 फरवरी को हो चुकी है तीन शिफ्टों के अंदर। अब सवाल ये उठ रहा है कि इसका अनुमानित कट ऑफ क्या जा सकता है, यानी ऐसा कट ऑफ चाहिए जिस पे हम सभी का सिलेक्शन हो जाए, चयन हो जाए। तो ऐसे कट ऑफ को दो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से शेयर किया जाएगा। तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं एक बार और काम करते हैं आपकी कट ऑफ पे। अब दोस्तों कट ऑफ एकदम अनुमानित है, तो कुछ भी गलत लिखने से पहले सोचिए, यह एक अनुमानित कट ऑफ है और अनुमानित कट ऑफ कभी भी फिक्स नहीं होती है। तो अगर आप कुछ भी लिख रहे हैं भड़क के तो वो आपकी गलती हो सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो एग्ज़ाम है वो तीन शिफ्टों में हुआ है और स्टूडेंट के रिव्यू के अकॉर्डिंग ही बताया जा रहा है कि जो फर्स्ट शिफ्ट थी वो सबसे ईजी थी, क्योंकि इसमें मात्र दो न्यूमेरिकल्स पूछे गए थे और सभी सभी जो क्वेश्चन थे वो ठीक ठीक लेवल के थे, बच्चे उनको सॉल्व कर पा रहे थे। सेकेंड लेवल का जो पेपर था दोस्तों वो थोड़ा सा मोड लेवल का रहा है, उसमें एक न्यूमेरिकल पूछा गया है, इस कारण इस पेपर को जो है स्टूडेंट के रिव्यू के अकॉर्डिंग मोड लेवल कहा जा रहा है। लेकिन जो थर्ड शिफ्ट थी दोस्तों वो तो सबका बाप थी, यानी टफ का भी बाप, इतनी हार्ड थी कि उसमें 10 से 15 न्यूमेरिकल्स पूछ ले गए और बच्चे वहाँ पर टेंशन में आ गए। लेकिन दोस्तों जब भी नॉर्मलाइजेशन होगा तो आप सभी को जो है एक ही लेवल में लाया जाएगा, तो थर्ड शिफ्ट के बच्चों का फ़ायदा ज़रूर होगा। अब देखिए दोस्तों नेगेटिव मार्किंग है तो इतना अटेम्प्ट तो नहीं रहा होगा, अपन ज़्यादा अटेम्प्ट की ओर जा ही नहीं रहे हैं, मतलब कम अटेम्प्ट ही जो है रहना चाहिए। यानी इस अकॉर्डिंग बात करें तो कट ऑफ कहाँ तक पहुँच जानी चाहिए, तो यूआर और ओबीसी का जो कट ऑफ है दोस्तों वो 67 तक पहुँचना चाहिए, जबकि जो एससी एसटी का कट ऑफ है वो 62 तक पहुँचना चाहिए। हालांकि एक अनुमानित कट ऑफ है, इससे बहुत सारे बच्चे सेटिस्फाइड नहीं होंगे तो वीडियो के नीचे कुछ भी लिखेंगे, लेकिन ये पूरा उनका अधिकार है, क्योंकि कोई वीडियो उनको पसंद नहीं आएगी तो वो ज़रूर कुछ लिखना चाहिए उसको। अब रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट के लिए दोस्तों आपको पर्सनल मेल आने वाला है, ना कि इसका जो रिजल्ट है वो आपको किसी वेबसाइट पर मिलने वाला है। तो आप टेंशन बिल्कुल ना ले दोस्तों, ये कट ऑफ बनने वाली है, कट ऑफ ऊपर नीचे चलती रहेगी, लेकिन दोस्तों जो भी एनालिसिस होती है वो स्टूडेंट के रिव्यू के अकॉर्डिंग होती है। सारी शिफ्टों को मिलाने के बाद में जो है एक कट ऑफ बनाई गई है। हालांकि इससे बहुत सारे बच्चे सेटिस्फाइड नहीं हैं, लेकिन अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर प्रकार की जो न्यूज़ अपडेट है आपको टाइम पे मिले। धन्यवाद।